नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं Pooja एक बार फिर से स्वागत करती हूँ berealbesimple में आप सभी का। ये नौवें नवरात्र की पूजा है और मैं इस वीडियो को पोस्ट करने में थोड़ा सा लेट हो गई हूँ क्योंकि बीच में दो तीन दिन तबीयत ठीक नहीं थी, तो इस वजह से। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। ये नौवें नवरात्र की पूजा का दिन है और सुबह पूजा करने के बाद मैंने ये छोटी सी क्लिप रिकॉर्ड की थी जो आप लोगों को दिखा रही हूँ। फ़िलहाल पूजा करने के बाद आज बहुत सारे काम हैं। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है, कभी बारिश हो जाती है, कभी धूप निकल आती है, पता नहीं क्या रहेगा। मतलब मार्च का आखिर आ गया है और अभी तक भी बारिश हो रही है, कभी शाम में कभी दोपहर में। तो देखते हैं आज का दिन कैसा बीतता है। आप फ़िलहाल देखिए कि आज मैंने पूजा की थाली कैसे सजाई थी। आज थोड़ी सी गुलाब की पत्तियां मिली थी और ढेर सारे गेंदे के फूल। तो मैंने माँ की थाली के साथ-साथ मंदिर में भी इनको अच्छे से सजा दिया था। और आज नौवां नवरात्र है तो सोचकर ये भी मन में आता है कि आज माता चली जाएंगी, मतलब आज नहीं कल चली जाएंगी। तो जैसा भी है अगली बार फिर से माता रानी आएंगी। और आज नवमी के दिन वानी गई थी कन्या पूजन के लिए, एक दो घर ही गई थी, ज़्यादा नहीं। और एक घर से उसे ये मिला है, एक कॉपी, इरेज़र और पेंसिल। तो मुझे ये बड़ा अच्छा लगा, जिसकी भी सोच है बहुत अच्छी सोच है। हालांकि खाना तो उन्होंने भी प्लास्टिक की प्लेट में ही परोसा था, लेकिन गिफ्ट के तौर पे उन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ दी बच्चों को जो उनके इस्तेमाल आएगी। और ये है वानी, आज ये वाले कपड़े पहन के कन्या पूजन के लिए गई थी ये। और अब घर आके मेरे साथ थोड़ा बहुत इसने काम में भी हाथ बटवाया। आज मुझे कपड़े धोने थे तो सुबह सुबह मैंने कपड़े धो लिए थे पूजा करने के बाद, क्योंकि ऐसा कुछ खास काम नहीं था। और उसके बाद मशीन को कर दिया था अंदर क्योंकि धूप हो रही थी बहुत तेज़। और अब ये सीधे शाम की क्लिपिंग है, करीब तीन साढ़े तीन बजे की। मैं और वानी गए थे मार्केट और मार्केट से हमें कुछ थोड़ा सा सामान लेना था। हालांकि इतना ज़रूरी सामान नहीं था, लेकिन आज जाना था इसके कान छिदाई के लिए, मतलब कान छिदवाने थे वानी के। और मैं मना कर रही थी, लेकिन फिर भी इसने बोला कि नहीं मम्मी आप आज ही चलो। और यहाँ पे हम दोनों माँ बेटी का फेवरेट स्नैक गोलगप्पा, तो सबसे पहले हम दोनों ने गोलगप्पे खाए और वानी को तो कुछ ज़्यादा ही पसंद है। और सबसे बाद में ये पापड़ी, ये तो होती ही होती है। तो मार्केट में देखिए आपको कहीं से कहीं तक ये नहीं लगेगा कि अब से एक घंटे बाद बहुत तेज़ बारिश आने वाली है। और मैंने इसीलिए मना किया था क्योंकि आजकल मौसम का कुछ पता ही नहीं चल रहा। आप घर से निकलो तो धूप है और घर वापस आओ तो भीगते हुए। और आज हमारा भी यही हाल हुआ, मतलब हम मार्केट गए, खूब अच्छे खासे मतलब मौसम में हम गए। और ये देखिए अभी करीब साढ़े चार बजे हुए हैं और आप देख रहे हो ये मार्केट की ही मैंने क्लिपिंग रिकॉर्ड की है, बारिश शुरू हो गई है। और हमें स्टेशनरी का कुछ सामान लेना था तो हम तब तक ये ले रहे थे कि शायद बारिश रुक जाए, लेकिन बारिश तो और भी बहुत ज़्यादा हो गई थी रुकने के बजाय।
और यहाँ पे वानी के हाथ में आप देख रहे हो तो छोटी सी डायरी, हम सब कुछ लिख के ले गए थे कि क्या लेना है। और ये देखिए वापस आने के बाद की क्लिपिंग, भीग गए हम, वानी भी और मैं भी। तो भीग गए हैं, पहले हम कपड़े चेंज करेंगे और उसके बाद देखूंगी क्या आगे का मुझे रिकॉर्ड करना है, क्योंकि वहाँ पे तो मैं फ़ोन निकाल नहीं सकती थी।
और भीग गए हम बहुत बुरी तरह से। आके सबसे पहले बस कपड़े चेंज किए हैं मुँह हाथ धो के, और अब मैं करूँगी पूजा। पता नहीं था कि बारिश आ जाएगी, नहीं तो हम नहीं जाते। तो आके बस ये ढीला डाला सा फ्रॉक टाइप है, ये मैंने पहन लिया है और सिर सारा गीला हो गया है, तो इसको भी सुखाना पड़ेगा।
और मार्केट से वापस आते हुए ही हम लोग दूध लेके आए थे, क्योंकि दूध ख़त्म हो रहा था घर में। और मैं आज बना रही हूँ कुट्टू की पकौड़ियाँ, जो कि मैं बता रही थी कि navratri में एक बार बनती है, पूरे navratri बन नहीं पाई। सिंघाड़े का और कुट्टू का आटा दोनों है मेरे पास थोड़े थोड़े से, तो उससे मिला के मैं बनाऊँगी। आलू मैंने पतले पतले काट लिए हैं। और ये मैं दिखा रही थी नेल पेंट, हम नेल पेंट लाए हैं तो ट्राई करके तो देखनी बनती थी ना वहाँ पे अलग अलग उंगलियों पे। और देखिए ये मैं दिखा रही थी क्यों गए थे हम इसके कान छिदाने के लिए, और आते हुए बारिश में भीग गए, तो मुझे दिक्कत हो, मतलब मुझे थोड़ी सी चिंता हो रही है कि कभी कोई दिक्कत ना हो जाए। तो ये कल अष्टमी का हलवा रखा हुआ था, हलवा और चना एक साथ मिला के मैंने गर्म किया, वानी को खाना था। और अभी टाइम हो गया है साढ़े सात, तो पूजा मैंने कर ली है। अब मैं बना रही हूँ कुट्टू की पकौड़ियाँ, माता रानी को भोग लगाऊंगी और उसके बाद हम भी यही खाएंगे, क्योंकि हस्बैंड तो आज है नहीं घर पे। और वहाँ पे मैं सामान दिखा रही थी आपको जो भी बाज़ार से लाई हूँ, तो वो अभी मैं बाद में रखूँगी। सबसे पहले मैं माता रानी का भोग बना ले रही हूँ। पतले पतले आलू काटे हैं मैंने, थोड़ा सा कुट्टू का और थोड़ा सा सिंघाड़े का आटा डाला है, और बस सेंधा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च, और ज़्यादा कुछ नहीं। पानी डालने की बारी आती ही नहीं है इसमें, क्योंकि जो भी आलू का मॉइस्चर है उसमें ये अच्छे से कोट हो जाता है। बिल्कुल मैंने हल्का सा छींटा ही दिया है पानी का। और अब मैं बना लूँगी पकौड़ियाँ। और उसके बाद देखिए ये हलवा वानी को तो मैंने दे दिया है, ये बचा है, ये मुझे खाना है। तो पकौड़ियाँ बन गई हैं और पहले मैं माता रानी को भोग लगाऊंगी, उसके बाद मैं और वानी खाएंगे इसको ही। राम ये नहीं खाएगा तो वो दोपहर के रखे हुए अपने पराठे खाएगा। दोपहर में मैंने पराठे बनाए थे तो दोपहर के रखे हुए अपने पराठे खाएगा अपनी सब्जी के साथ, क्योंकि वो ये नहीं खाता, वो बहुत ज़्यादा चूज़ी है। तो ये अब माता रानी का भोग तैयार है। मैं पहले माता रानी को भोग लगा दे रही हूँ, उसके बाद हम भी खाएंगे। और इस वीडियो में आज मैं आपके साथ वो अदरक, सॉरी अदरक नहीं, लहसुन और प्याज वाली जो, बिना लहसुन और प्याज वाली जो मैंने ग्रेवी बनाई थी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि आज मैंने ज़्यादा रिकॉर्ड तो किया नहीं है, तो वो भी मैं भी आगे अभी आगे आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये वो चटनी जो मैंने पहले navratri के दिन बनाई थी, चटनी दही, इन सब से हम अपनी पकौड़ियाँ खाएंगे और आप लोग भी इंजॉय कीजिए।
तो ये पकौड़ियाँ बहुत ही करारी बनती हैं और कम मतलब घी या तेल जो भी आप इस्तेमाल करें, ये बहुत ही कम एब्जॉर्ब करती हैं। तो अब बारी आई जी हमारी ग्रेवी की। ये सप्तमी के दिन मैंने रिकॉर्ड किया था, लेकिन वीडियो लंबी हो रही थी उस टाइम उस टाइम पे वो वाली, तो तब मैंने इंक्लूड नहीं किया था, आज इंक्लूड कर रही हूँ। ये यहाँ पे टमाटर हैं, करीब दो किलो टमाटर मैंने रफली काट लिए हैं और यहाँ पे है थोड़ा सा अदरक, चार पांच हरी मिर्चें मैंने ली हैं और अदरक करीब मतलब बीस या तीस ग्राम अदरक होगा ये। थोड़े से काजू हैं और थोड़े से हैं तिल, आधी कटोरी तिल है मेरे पास। आपके पास इन दोनों में से कोई एक हो तो आप एक भी ले सकते हो, या दोनों ही ना हो तो आप मूंगफली की गिरी भी ले सकते हो। थोड़ी सी ये धनिए की डंडी जो मैंने पहले भी बताया था कि इनमें बहुत अच्छी खुशबू होती है, और थोड़े से खड़े मसाले, इसमें है दालचीनी, तेज़पत्ता, साबुत मिर्च, काली मिर्च, लौंग और बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ये सब है। अब एक भारी तले का भिगोना है मेरे पास, ये चढ़ाया है मैंने, थोड़ा सा उसमें तेल डाला है, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ सबसे पहले ज़ीरा और उसके बाद अपने सारे खड़े मसाले डाल के हम उन्हें अच्छे से भून लेंगे। तेल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, नहीं तो हमारे मसाले ये जल जाएंगे। इन मसालों में हमने साबुत मिर्च भी डाली है और लौंग भी डाली है, और उनसे क्या होता है कि जो लौंग और साबुत मिर्च होती हैं वो कभी-कभी कभी-कभी फट जाती है तेल में जाने के बाद। तो मैं इस तरह से ये आगे जाली लगा के तब इनको भून रही हूँ। थोड़ा सा इस टाइम पे आप ध्यान रखें। मैंने अदरक और हरी मिर्च इसमें डाले हैं, आप मिर्च अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर तेज़ खाते हैं तो तेज़ डाल लीजिए। और यहाँ पे मैंने काजू भी इसमें ऐड कर दिए हैं। तो आपके पास अगर मगज़ के बीज हों आप वो भी डाल सकते हैं, काजू हों, मूंगफली की गिरी हो, तिल हो, तो जो भी आप डालना चाहें। अगर आपके पास सारी चीज़ें हैं तो थोड़ी-थोड़ी सी डाल लीजिए, और अगर कोई एक चीज़ है तो एक से भी काम चल जाएगा। मतलब बस थोड़ा सा इसमें रिचनेस लाने के लिए ये सारी चीज़ें हम डालते हैं। अब यहाँ पे मैंने काजू को अच्छे से भूनने के बाद इसमें डाल दिए हैं अपने कटे हुए टमाटर, रफली काटे हुए हैं मैंने, और ये धनिए की डंडियाँ जो अच्छे से साफ़ करके मैंने धो ली थी, और ये अपने तिल ये भी मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं। उसके बाद इसको खूब अच्छे से हम चलाएंगे। और नमक मैं यहाँ पे अंदाजे से डाल रही हूँ, मुझे अंदाज़ा है हाथ से नमक डालने का, अगर आपको नहीं है तो आप चम्मच से डालिए। और इसको खूब अच्छे से चलाइए और ढक के इसको आप बिल्कुल धीमी आंच पे रख दीजिए। कोई पानी नहीं डालना है आपको इसमें, क्योंकि टमाटर अपना पानी अपने आप ही रिलीज़ कर देगा। अब आप देखिए मैं लिड हटा रही हूँ ना, तो देखिए इस तरह से करके हटा रही हूँ ताकि इस पर जो भाप बनती है वो नीचे ना गिरे, ताकि हमारा स्लेफ गंदा ना हो, मतलब जो हमारा काउंटर टॉप है वो गंदा ना हो। तो देखिए कुछ भी पानी नहीं डाला मैंने इसमें और टमाटर ने कितना पानी छोड़ दिया है, लेकिन अभी भी ये अच्छी तरह से पके नहीं हैं। तो अभी हम इनको और पकाएंगे करीब दस मिनट ढक के, और बहुत ही धीमी आंच पे करना है आपको ये सब काम। तो देखिए अच्छे से पक गए हैं ये। अब हम इसमें से जो खड़े मसाले हैं जो बड़े-बड़े हैं, मतलब जैसे तेज़ पत्ता, दालचीनी और बड़े वाली इलायची ये मैं अलग कर दूंगी। बाकी काली मिर्च, लौंग और छोटी इलायची वो आप रहने दीजिए, वो अच्छे से इसमें पिस जाएंगे। उनका मतलब ऐसा नहीं है कि उनका स्वाद कुछ अलग आएगा। लेकिन ये बड़े वाले मसाले मैंने निकाल दिए हैं। अब ग्रेवी को अच्छे से ठंडा करके हम इसको पीस लेंगे और इसको एक अलग बाउल में मैं निकाल लूँगी। उसके बाद हमें इस इस ग्रेवी को एक बार दोबारा से फ्राई करना है। तो अभी आप इसका कलर देखिए और जब ये भुन जाएगी उसके बाद आप इसका कलर देखिएगा। और इस ग्रेवी को आप 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं और अगर फ्रीज़र में रखना चाहें तो करीब एक महीना भी रख सकते हैं। अच्छा, ग्रेवी मैंने पीसी थी तो हल्की सी मिक्सी गंदी हो गई थी, तो यहाँ पे मैं उसकी सफाई साथ के साथ कर रही हूँ। आप लोग भी ऐसा ही कीजिए, जो भी अप्लायंस आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसको साथ के साथ हल्के गीले कपड़े से या जो भी कपड़ा आप इस्तेमाल करते हैं उससे साफ़ करके रख दीजिए, ताकि उस पर जो दाग धब्बे लग गए हैं वो जम जमे ना। और यहाँ पे मैंने ली है कढ़ाई और इसमें मैंने डाला है सरसों का तेल। थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही करके डाला है मैंने तेल, क्योंकि इसको प्रिजर्व करने के लिए तेल थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा हमें। अब मैंने इसमें डाला है ज़ीरा और हींग और उसके बाद इसमें सूखे मसाले डाले हैं, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और करीब तीन बड़े चम्मच हैं यहाँ पे मेरे पास सौंफ धनिए का पाउडर, जो मैं घर पे ही बनाती हूँ, पहले भी बताया है मैंने वीडियो में। और अगर आप गरम मसाला डालना चाहें तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मैं इस ग्रेवी को बहुत ज़्यादा मतलब स्पाइसी नहीं बनाना चाह रही थी, इसलिए नहीं डाला मैंने। अब अपनी ग्रेवी यहाँ पे शामिल कर देंगे और देखिए ग्रेवी डालते ही एकदम से फिर उछलती है, तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखें। बाकी पीछे आप टाइल्स का हाल देख ही सकते हैं कि कितनी गंदी हो गई हैं, मतलब खूब उछलता है ये मसाला। तो थोड़ा सा आप इसको ढक के पकाएं ताकि आपकी गैस और आसपास की जो टाइल्स हैं वो ज़्यादा गंदी ना हो। अब हम इसको पकाएंगे और धीमी धीमी आंच पे ही आपको पकाना है, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं, लगातार चलाते हुए। इसमें देखिए बॉयल आ गया है, लेकिन अभी भी इसे करीब 10 से 15 मिनट लगेंगे क्योंकि हमें इसे भूनना है। जितना हम इसको भूनेंगे उतनी ही ये प्रिजर्व रहेगी। थोड़ा थोड़ा तेल देखिए बराबर से छूटना शुरू हो गया है, लेकिन अभी भी इसमें थोड़ी सी कसर है। और ये देखिए करीब 15 मिनट बाद धीरे धीरे भुनते भुनते ये थोड़ी सी कम भी हो गई है, थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है और अच्छे से भुन गई है। और कलर देखिए आप बिल्कुल चेंज हो गया है इसका। तो अब हम इसको ठंडा करके और प्रिजर्व करके फ्रिज में रख सकते हैं। 10 से 15 दिन के लिए आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आप इसको फ्रीज़र में रखना चाहते हैं तो फिर आप इसके छोटे-छोटे बैच बना के रखें। जैसे आपके पास सिलिकॉन की अगर ट्रे वगैरह है तो आप उसमें रखें इसको, ताकि एक बार के में आपको बस एक इसका मतलब एक ही पीस निकालना पड़े। करीब दो चम्मच, दो चमचे ग्रेवी के हिसाब से आप इसको प्रिजर्व कर लीजिए। छोटी-छोटी कटोरियों में भी प्रिजर्व कर सकते हैं आप अगर करना चाहें तो। मेरे पास नहीं है और मुझे ज़्यादा दिनों के लिए इस्तेमाल भी नहीं करनी है, तो इसलिए मैंने ऐसे ही रख दी है। उसके बाद हुई है किचन की सफाई और ये थोड़े से बर्तन जो इस ग्रेवी, ग्रेवी को बनाने में इस्तेमाल हुए हैं ये अभी मुझे साफ़ करने हैं। तो ये हो गई हमारी ग्रेवी तैयार। आप लोग भी इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। जो लोग लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं वो इस ग्रेवी को इस्तेमाल कर सकते हैं।
और इसके ऊपर आप जो तेल देख रहे हैं ये एक्स्ट्रा इसीलिए डाला है ताकि ये प्रिजर्व रहे। ये जो तेल है ये एक तरह के प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। जब भी आपको ग्रेवी निकालनी हो तो आप इस तरह से तेल को थोड़ा सा हटाइए और साइड से जितनी भी ग्रेवी आपको निकालनी है निकाल लीजिए। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी बताइएगा और इस ग्रेवी को आप भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फ्रिज में रखेंगे तो जैसे मैंने बताया आप इसको 10 से 15 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि मेरी तो इस्तेमाल हो ही गई थी, अष्टमी के दिन मैंने आपके साथ शेयर किया था और आगे जो नवमी के दिन मैंने खाना बनाया है वो भी मैंने इसी में बनाया है। मैं आपके साथ शेयर करूँगी अगली वीडियो में। तो यही थी मेरी वीडियो, चलती हूँ, दोबारा मिलूँगी आप लोगों से। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, एक वीडियो को लाइक भी दे दीजिएगा। Thank you so much for watching. अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा आप लोग।